आज मेरा प्रेजेंटेशन है आप क्वालिटी कंट्रोल में जब आपका एनलीसिस का केडियर स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले एनलीसिस का फर्स्ट टेप जो रहता है आपको एक सैंपिल को वे करना है क्वांटिटीटीटीव एनलीसिस आप जब परफॉर्म करते हो आपको certain amount of standard और certain amount of sample वे करके आपको further proceed करना है तो ये वे करने के लिए जो balance है, definitely calibrated balance ही होना है और balanced वे करने के लिए क्या क्या precautions लेना है ये सब मैं पहले में एक मेरा एक दूसरा वीडियो है उसका calibration of balance में उसमें आपको detail जानकरी मिलेगा लेकिन इस वीडियो में मैं बोलना हूँ types of weighing procedure कितना type का आप वे कर सकते हो quality control में इसके बड़े में मैं आपको बताएंगे Friends, अभी types of weighing procedures जाने से पहले हम लोग एक analytical balance का parts को थोड़ा देख लेते है अभी company wise जो parts से differ हो जाएगा जो parts मैं इधर बता रहा हूँ सभी company का इसमें same रहेगा इसका कुछ meaning नहीं है अब जो company में काम करोगी उसमें जिस company का balance रहता है उसी की सबसे होगा ज्यादातर balance होता है Sartorias, Simard Zoo ये सब अच्छा brands है इसी का balance आपको ज्यादातर मिलेगा और दूसरा company का balance भी company wise हो जाएगा अभी देखिए सबसे पहले नीचे जो है power button power button में आप balance को on up कर सकते हो elliptical power on up कर सकते हो mode button से आप इसको calibration mode में लेके जा सकते हो और regular routine owing mode पे लेके आ सकते हो कभी-कभी mode button से आप उसका time और date यह सब भी चेंज कर सकते हो लेकिन आगर आप quality control में काम कर दिये होगे तो यह सब locked रहता है update time यह सब change नहीं कर सकते हो ठीक है next is tear button tear button में क्या है आप जब कुछ owing balance span के उपर रखा और वो कुछ owing definitely उसको so करेगा तो उसको tear button आप जैसे दबाओगे वो display zero हो जाएगा मतलब जो वे है उसको nullify हो जाएगा फिर आपका entry duct ring रहता है यह generally आपको vibration protection और air current उसमें से जो pan के उपर आप material आपकर रहता है उसको protect करता है और balance pan यह आपका main heart of the balance है जहाँ पे आप आपका sample और standard जो आपका material होई करने के लिए लेते हो उसी को receiver के अंदर आप वहाँ पे रखते हो फिर यह left hand side में आते हैं तो level adjustment feet है इसमें है balance का leveling करने के लिए आता है कभी ups and downs रहता है तो इसको screw के तरफ आपको clockwise, anticlockwise गुमा के इसको bubble indicator जो रहता है balance में actually इसमें नहीं दिखा रहा है वो bubble indicator को आपको center में लाना है इसी दोनों को adjust करने के लिए fit display उसमें आपको digital display रहता है आपको जो income value है उसमें दिखाते रहता है door का handle door का handle से आप manually कर सकते हो लेकिन आजकल का जो balance से जड़ा तर उसमें sensor रहता है जैसे आप आपका हाथ उसके पास लेके जाओगे automatic balance on up होते रहता है और ये glass door रहता है ये open होता है दोनों side के तरफ से और उपर के तरफ से भी ये glass door open होते रहता है friends now अभी हम लोग first type of waying procedure के बाड़ी में discuss करेंगे that is addition waying addition waying कहाँ यूज होता है ये ज़्यादातर solid samples और liquid samples के लिए यूज होता है जहां पे volatility कोई issue नहीं है volatility कोई issue नहीं मतलब क्या है actually volatile क्या होता है volatile मतलब होता है अगर organic कोई solvent supply लो ethanol, methanol, acetone ये type का solvates में क्या रहता है ज़्यादातर ये room temperature में evaporate होना सुरू हो जाता है अगर room temperature में evaporate हो जाए और इस type का sample आप waying करना चाते हो तो क्या problem हो सकता है तो इसमें problem आपको ये हो सकता है जब आपका sample में आप pen receiver और pen में बैठा होगे और वो continuously evaporate होते रहता है तो आपको क्या है आपको कभी stabilized weight आपको नहीं मिलेगा आपका balance पे तो आपको stabilized weight नहीं मिलेगा तो आपका waying procedure में ज़्यादा दिक्कत आने वाला है तो addition waying procedure इस type का volatile samples के लिए काम नहीं करेगा तो आपको उस type का sample is addition waying के लिए यूज नहीं करना है ना अभी procedure addition waying कैसे होता है सबसे पहले आप आपका जो receiver है balance के उपर अप place कीजिए अकर receiver क्या हो सकता है ये receiver हो सकता है butter paper हो सकता है glass boards हो सकता है glass board क्या है glass board एक छोटा सा glass का रहता है जिसके अंदर आप आपका sample लोई कर सकते हो ज्यादा तर essay analysis के लिए glass board का use होते रहता है और butter paper आपने देखा ही होगा ये paper का एक छोटा सा टुकरा रहता है जिसको आप बना के आप आपको sample लोई के time पे आप use कर सकते हो तो ये receiver को आपको balance को प्लेस करने के बाद आपको एक certain weight दिखाएगा ठीके? ओ weight को आप tear कर दीजिए tear करने से balance अभी आपका zero positions में आ गया zero positions में जैसे आ जाएगा आपको desired amount of material आपको receiver पे देना है desired amount आपको कहाँ से मिलेगा? ये आपको specification और आपका method of analysis में लिखा रहेगा आपको कितना quantity sample आपको away करना है उसी के हिसब से आपको sample लुआ से ओ receiver में डालना है जैसे आप receiver में डागाओगी again आपका balance आपको कुछ away so करेगा उसको stabilize होने दीजिए stabilize होने के बाद आप उसका weight को record कीजिए record का मतलब आपको note down कीजिए और आपको print का button का option है तो आप balance को print देजिए फिर आपको क्या करना है आपको quantitatively material को आपको transfer करना है appropriate vessels में जहां पे आपका further preparation आप कर रहे हो और आप guaranteed नहीं हो कि आपका पूरा material उसमें transfer नहीं हो पाया in that case में आप यह क्या करो तो receiver को आप फिर से weight करो और यह weight difference जो है आप note down कर दीजिए इतना error जो आपका है आपका sample quantity से आपको minus करना है इस type का procedure है addition owing hope आपको समझ में आ गया friends अभी second type of owing procedure के बाड़े में हम लोग discuss करेंगे जो है dispense owing यह कहाँ पी use होता है यह use होता है आपको emulsions और viscous liquid का use oye करने के लिए होता है viscous liquid emulsions आप देखे होंगे samples हम लोग daily routine life यूज़ कर रहे है hand sanitizer का joel होता है यह viscous liquids को हो सकता है कोई भी creams, lotions जो भी हम लोग use करते हैं ज्यादा तर emulsions और viscous liquids के type में आता है अभी यह type का owing का procedure क्या है procedure करने के लिए सबसे पहले तो आपने आपका balance को tear कर दो balance zero of positions में आ गिया फिर आपको आपका sample में suitable container के उपर balance के उपर place करो suitable container क्या हो सकता है यह transfer pupate हो सकता है कोई bottle हो सकता है कोई tube हो सकता है कोई कुछ भी हो सकता है तो यह place करने के time आपको और एक चीज धहन रखना जो भी आपका material है outside of the container में आपका जो container आपने लिया balance को बिठाने के लिए उसका outside में कुछ भी नहीं होना चाहिए अगर कुछ है भी है उसको properly clean करके tissue paper survive करके बाद ही आप उसको balance पर रखिए और जो stabilize होने के बाद उसका way को आप note down कीजिए यह करने के बाद आपको क्या करना है फिर आपको ओ जो आपका receiving और transfer vessel से है जितना quantity आपको चाहिए वो उतना अपने transfer कर दीजिए transfer करने के बाद और tube, bottle जो भी आपका receiving है फिर से balance पर रखिए और उसका फिर से way लीजिए अभी यह जो आपको final weight मिलेगा और जो initial weight था tube में और bottle में अभी जो final weight है यह weight का दोनों का जो difference है अभी आपका transfer paciments का और transfer material का और transfer sample का way है इस type का weighing procedure का बोलते है dispense weighing फ्रेंड, अभी हम लोग final and third type of weighing procedure that is gravimetric dosing उसके बादे में discuss करेंगे जो आमारा laboratory में use होता है gravimetric dosing generally use होता है आपका standard analysis के time में आप जो standard और sample preparation करते हो उस time पे और capsule filling और इस type का similar type of activities में ये gravimetric dosing weighing procedure यूज होता है gravimetric dosing procedure बहुत ही simple है आपको सबसे पहले क्या करना है आपका जो standard sample preparation करने के लिए आपने कोई volumetric flask और कोई vials और कोई beakers आपको जो भी लिया वो सबसे पहले balance के उपर प्लेस करो प्लेस करने के बाद आप एक OE डिफिनिल एक OE दिखाएगा OE को stabilize होने दीजिए stabilize होने के बाद आप उसको tear button दबा दो tear button जैसे आप दबाओगे आपका balance का zero हो जाएगा अभी आपको क्या करना है अभी आपको balumetric flask के वायले और capsule में आपको जितना quantity आपको है उसी के हिसाब से आपको material और sample और material sample यह आपको put करना है put करने के बाद जो भी OE दिखाएगा उसी को आपको record को OE करना बतब record करना है यह है gabimetric dosing का procedures Friends Thanks अभी इतना तक यह slide तक आप आप आ गया तो आप मेरा पुड़ा presentation साइद देखा होंगे और आपको कुछ queries रहेगा तो आप मेरा email ID में आप मेरे को contact कर सकते हो कुछ भी बारे में इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा चैनल subscribe कीजिए और ज्यादा सुनिए और नया कोई topic में आपको जान करें चाहिए तो भी मेरे को बताइए तो मैं उसके उपर मेरा presentation मेरा experience मैंने गें किया 16-17 साल से pharmaceutical industry में तो आप सब के साथ share करेंगे उसमें एक तो है मेरा तो कुछ मेरा भी आपका knowledge रहेगा और और इस knowledge sharing से आप लोगो भी आप लोग भी एन रिच होगे thank you guys once again have a nice day करेंगे करेंगे